तो आज हम बात करेंगे planetary strength in a वर्षफल चार्ट। वर्षफल चार्ट में प्लेनेटरी स्ट्रेंथ किस तरीके से निकालते हैं। जैसा कि हमारी बर्थ कुंडली के अंदर हम प्लेनेटरी स्ट्रेंथ निकालते हैं और उसके बेसिस पर हम देखते हैं कि कौन सा ग्रह स्ट्रोंगर है, कौन सा ग्रह वीकर है। उसी तरीके से हम वर्षफल चार्ट के अंदर भी ग्रहों की स्ट्रेंथ देखेंगे। जो स्ट्रोंगर ग्रह होंगे वो अच्छे रिजल्ट देंगे, ऐसा प्रेडिक्शन करेंगे हम। तो एनुअल चार्ट के अंदर देखने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं। उसमें मेनली थ्री मेथड्स यूज किए जाते हैं। एक सबसे पहला मेथड होता है, इसे हम बोलते हैं द्वादश वर्गीय बल। दूसरा मेथड होता है, उसे हम बोलते हैं हर्ष बल। और तीसरा मेथड होता है पंचवर्गीय बल, जिसको फाइव फोल्ड स्ट्रेंथ बोलते हैं। इन सभी के बारे में हम धीरे धीरे बात करेंगे, एक के बाद एक। सबसे पहले जिस बल की बात करेंगे वो हम करेंगे हर्ष बल। इन वर्षफल कुंडली होता है, ये ध्यान रखना है। जो आपका एनुअल चार्ट है चार्ट है या वर्षफल कुंडली है, उसके अंदर हर्षबल निकालेंगे। ये बर्थ चार्ट में नहीं निकाला जाता, ये निकाला जाता है वर्षफल कुंडली के अंदर। हर्ष का मतलब होता है हैप्पीनेस, प्रसन्नता। तो जिस प्लेनेट जो प्रसन्न होगा, हैप्पी होगा, उसका हर्षबल ज्यादा होगा, और जो प्लेनेट स्ट्रोंगर या हैप्पी है, जिसका हर्षबल ज्यादा है, वो आपको उस ईयर के अंदर अच्छे रिजल्ट देगा। तो हर्षबल के एक्चुअली फोर पैरामीटर्स हैं निकालने के। तो फर्स्ट वन पैरामीटर होता है उस प्लेनेट की कुंडली में किस भाव में पोजीशन है, on the basis of position, और उसको हम प्रथम बल, स्थान बल या पोजिशनल स्ट्रेंथ भी बोलते हैं। तो पहला जो हर्षबल का कंपोनेंट है, इसके चार कंपोनेंट हैं जैसा मैंने बताया, तो वो डिपेंड करता है पोजीशन ऑफ प्लेनेट, मतलब वो किस भाव के अंदर है, इसलिए इसको हम स्थान बल भी बोलेंगे, पोजिशनल स्ट्रेंथ भी बोलेंगे, और इसको नाम दिया गया है प्रथम बल। कैसे निकालेंगे मैं अभी बताऊंगा। दूसरे तरीके का हर्ष बल होता है, उसे हम बोलते हैं, वो डिपेंड करता है कि वो प्लेनेट किस राशि के अंदर है, उच्च की राशि के अंदर है, ओन साइन में या किसी और साइन में है। तो इस बेसिस पर इसका नाम है उच्च या स्वक्षेत्रीय बल, उच्च या स्वक्षेत्रीय बल, जिसको हम इंग्लिश में बोलेंगे स्ट्रेंथ फॉर एग्जॉल्टेशन और ओन साइन। तो ये बल मिलता है यदि कोई भी प्लेनेट अपने साइन में है या एग्जॉल्टेशन में है। इसको हम द्वितीय या सेकंड बल भी बोलते हैं। तीसरा जो बल आता है हर्ष बल में, वो होता है स्त्री पुरुष बल, और इसको बोलते हैं स्ट्रेंथ फ्रॉम जेंडर। किस तरीके से निकालेंगे ये भी मैं बताने वाला हूं आपको। स्त्री पुरुष बल को ये डिपेंड करता है कि वो जिन हाउसेज में है उनका सेक्स क्या है। यहां पर हाउसेज का भी सेक्स होगा, मेल एंड फीमेल। जो चौथा तरीके का, इसको हम तृतीय बल भी बोलते हैं, चौथा जो बल आएगा हर्ष बल में, उसका नाम है दिन रात्रि बल। और ये डिपेंड करता है कि जो वर्ष प्रवेश हुआ है, जिस समय की वर्ष कुंडली हमने बनाई है, वो दिन के समय में हुआ है या रात के समय में हुआ है, इसको हम strength for day and night भी बोलते हैं और ये चतुर्थ बल भी कहलाता है। तो टोटल हर्षबल के फोर कंपोनेंट है, फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ। पहला कंपोनेंट डिपेंड करता है वो किस हाउस में प्लेस्ड है, दूसरा डिपेंड करता है वो किस साइन के अंदर प्लेस्ड है, एक्सोल्टेशन में, ओन या किसी न्यूट्रल साइन में। तीसरा डिपेंड करता है वो जिन हाउसेज में प्लेस्ड है वो उनका सेक्स क्या है, मेल है या फीमेल है। और चौथा डिपेंड करता है कि जब वर्ष प्रवेश हुआ उस समय डे टाइम था या नाइट टाइम था। अब मैं इन चारों बलों की एक एक करके बात करूंगा। सबसे पहले जो स्थान बल है, प्रथम बल है या पोजिशनल स्ट्रेंथ है, वो डिपेंड करती है कि कौन सा प्लेनेट किस भाव में है। हर्ष बल के बारे में बता देता हूं, जब भी ये बल होगा, यदि इस कंडीशन को फुलफिल फुलफिल करेगा तो फाइव स्ट्रेंथ मिलेगी नंबर में फाइव, और यदि ये फुलफिल नहीं करेगा तो जीरो स्ट्रेंथ मिलेगी। तो या तो एक प्रथम बल की वैल्यू फाइव होगी या जीरो होगी, इसी तरीके से द्वितीय बल की वैल्यू भी फाइव होगी या जीरो होगी, तृतीय बल की वैल्यू भी फाइव होगी या जीरो होगी, चतुर्थ बल की वैल्यू भी फाइव होगी या जीरो होगी। तो टोटल ओवरऑल हर्ष बल की वैल्यू मैक्सिमम ट्वेंटी हो सकती है, क्योंकि हर एक तरीके के बल की वैल्यू या तो फाइव हो सकती है या जीरो। तो जिस केस में चारों ही बल फाइव फाइव आ रहे हैं तो टोटल हर्ष बल की वैल्यू मैक्सिमम ट्वेंटी हो सकती है और मिनिमम जीरो हो सकती है। इसकी वैल्यूज या तो जीरो होगी, फाइव होगी, टेन होगी, ट्वेंटी होगी। चारों तरीके के बलों को जब हम ऐड कर लेंगे तो ओवरऑल रिजल्ट जीरो आएगा, फाइव आएगा, टेन आएगा, फिफ्टीन आएगा, ट्वेंटी आएगा। अब आएगा तो हम इसको किस तरीके से देखेंगे वो मैं आगे बताने वाला हूं। तो अब चारों कंपोनेंट को एक एक करके हम पढ़ लेते हैं। प्रथम बल, प्रथम बल होता है कि कुंडली के किस भाव के अंदर वो प्लेनेट प्लेस्ड है। तो यहाँ पर यह नियम है, यदि सूर्य नौवें भाव में है तो उसको बल मिल जाएगा, बाकी किसी भाव में है तो नहीं मिलेगा। चंद्रमा तीसरे हाउस में है कुंडली के तो उसको स्थान बल मिल जाएगा फाइव। ऐसे ही मार्स छठे भाव में है तो उसको स्थान बल मिलेगा, बाकी किसी भाव में है तो नहीं मिलेगा। मरकरी यदि लग्न में प्लेस्ड है एनुअल चार्ट या वर्ष कुंडली के तो उसे बल मिलेगा फाइव। इसी तरीके से जुपिटर ग्यारहवें भाव में प्लेस्ड है, वीनस पांचवें भाव में प्लेस्ड है, सैटर्न बारहवें भाव में प्लेस्ड है तो उसे बल मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। इसे याद रखने का कोई बहुत इजी तरीका नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। नाइन्थ हाउस फादर का कारक है तो सन को नाइन्थ हाउस के अंदर मिलता है, सन भी फादर का कारक है। सिक्स्थ हाउस का कारक मार्स होता है तो सिक्स्थ हाउस में यदि मार्स है तो उसे बल मिलता है। ग्यारहवें भाव का कारक जुपिटर होता है तो जुपिटर ग्यारहवें भाव में तो उसे बल मिलता है। बारहवें भाव का कारक शनि होता है तो शनि बारहवें भाव में तो उसे बल मिलता है। और मून और वीनस का आपको याद रखना पड़ेगा। ये मैं केवल याद रखने का तरीका बता रहा हूँ कि किस भाव के अंदर प्रथम बल मिलेगा या स्थान बल मिलेगा। तो इन भावों में ये प्लेनेट है तो इन्हें बल मिलेगा। इसी तरीके से उच्च या स्व क्षेत्रीय बल, एक्सॉल्टेशन और ओन साइन, जिसे हम द्वितीय बल बोलते हैं, तो नाम से ही पता चल रहा है। कोई भी प्लेनेट यदि अपने एक्सोल्टेशन या ओन साइन में है तो उसे ये बल मिलेगा, नहीं तो उसको जीरो पॉइंट मिलेंगे। सो प्लेनेट इन एक्सोल्टेड और in own sign will get the द्वितीय बल और उच्च या स्व क्षेत्रीय बल। तीसरे बल की बात करेंगे अब हम, जिसे हम स्त्री पुरुष बल बोलते हैं या स्ट्रेंथ फ्रॉम जेंडर, तृतीय बल। तो कुंडली के एनुअल चार्ट या वर्ष फल चार्ट के अंदर सभी ट्वेल्व हाउसेस को मेल और फीमेल में डिवाइड किया हुआ है। यहाँ पर हाउसेस को भी मेल और फीमेल में डिवाइड किया हुआ है। ध्यान रखना ये राशियां नहीं है, हाउसेस हैं। One two three male houses हैं, इसके सॉरी फीमेल हाउसेज हैं, फिर four five six male houses हैं। तीन तीन का डिफरेंस है, पहले तीन फीमेल, नेक्स्ट थ्री मेल, फिर सेवन एट नाइन फिर से फीमेल हाउसेज हैं और टेन इलेवन ट्वेल्व मस्कुलिन या मेल हाउसेज हैं। तो कुंडली में पहले तीन भाव फीमेल, नेक्स्ट तीन भाव मेल, फिर नेक्स्ट थ्री हाउसेज फीमेल और नेक्स्ट थ्री हाउसेज मेल हैं। One two three female, four to six male, seven to nine female and ten to twelve again male हो जाते हैं। अब प्लेनेट को भी दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, जो कि हम नॉर्मल एस्ट्रोलॉजी में भी यूज करते हैं। जो फीमेल प्लेनेट है आपके moon, Mercury, Venus and Saturn. Generally moon और वीनस तो है ही फीमेल प्लेनेट, मरकरी और सैटर्न इन न्यूज प्लेनेट होते हैं, नपुंसक प्लेनेट होते हैं, यहाँ पर उन्हें भी हम स्त्री ग्रह या फीमेल प्लेनेट कंसीडर करके चलेंगे। इसी तरीके से तीन प्लेनेट मेल प्लेनेट है, सन, मार्स एंड जुपिटर। सूर्य, मंगल और गुरु को हम मेल या पुरुष प्लेनेट मान के चलते हैं। अब हम स्त्री पुरुष बल का डिसीजन कैसे लेंगे? यदि फीमेल प्लेनेट फीमेल हाउसेस में है, ये प्लेनेट यदि one two three seven eight nine houses में है तो इन्हें पांच बल मिल जाएगा। मगर फीमेल प्लेनेट ये यदि मेल हाउसेज में आते हैं तो इन्हें जीरो बल मिलेगा। इसी तरीके से मेल प्लेनेट यदि मेल हाउसेज में है तो उन्हें फाइव हर्ष बल मिलेगा, मगर मेल प्लेनेट इन हाउसेज में चले जाते हैं तो उन्हें जीरो बल मिलेगा। तो इस तरीके से हम स्त्री पुरुष बल या strength drawn from gender decide कर सकते हैं। प्रैक्टिकल में आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, मैं प्रैक्टिकल कुंडली लगाकर आपको सिखाऊंगा। अभी मैं इसका थ्योरेटिकल कंसेप्ट बता रहा हूं। लास्ट टाइप का जो हर्ष बल है, चौथा, जिसे हम चतुर्थ बल भी बोलते हैं या फोर्थ स्ट्रेंथ भी बोलते हैं, वो है दिन रात्रि बल। तो दिन रात्रि बल का क्या कंसेप्ट है? तो ग्रह आपका वर्ष प्रवेश ड्यूरिंग डे होगा या वर्ष प्रवेश ड्यूरिंग नाइट होगा। यदि वर्ष प्रवेश ड्यूरिंग डे हो रहा है, दिन के समय पर वर्ष प्रवेश हो रहा है, जिस समय की आप वर्ष फल कुंडली बना रहे हो उस समय डे टाइम है, तो उस केस में मेल प्लैनेट्स को आप स्ट्रेंथ दोगे फाइव, सभी मेल प्लैनेट्स को, सन, मार्स और जुपिटर को ऑटोमेटिकली फाइव फाइव पॉइंट्स मिल जाएंगे और फीमेल प्लैनेट्स को जीरो मिलेंगे।
मगर यदि वर्ष प्रवेश, जिस समय की वर्ष फल कुंडली बना रहे हैं, वो नाइट में हो रहा है तो फीमेल प्लैनेट्स को फाइव वर्ष फल वो स्ट्रेंथ मिलेगी, मगर मेल प्लैनेट्स को ज़ीरो स्ट्रेंथ मिलेगी। ये चार रूल है। अब मैं आपको प्रैक्टिकली एक कुंडली पर हर्ष बल निकाल कर बताऊँगा। तो यहाँ पर ये आपके सामने ये कुंडली है, जो एग्जाम्पल लेकर चल रहा हूं मैं, राजीव गांधी की मैंने वर्षफल कुंडली बनाई है 1984 की। वो अभी तक मैंने नहीं दिखाई थी। ये वर्षफल कुंडली है जिसको मैं आगे भी लगातार यूज करूंगा, ये ध्यान रखिएगा। ये आपका स्कॉर्पियो साइन की वर्षफल कुंडली है। इस पर्टिकुलर कुंडली के अंदर अब मैं आपको हर्षबल निकालना सिखाऊंगा। तो हर्षबल निकालने के लिए हम जनरली एक ऐसी टेबल बना लेते हैं। टेबल के अंदर हम क्या करते हैं, ऐसे कॉलम बनाए हैं मैंने one two three four five six column बना लिए हैं, और ऐसे हम हॉरिजॉन्टल रोज, सॉरी ये तो आपकी रोज हो गई, और हॉरिजॉन्टल कॉलम बनाएंगे वन टू और सेवन प्लैनेट्स हैं, नाइन बना लीजिए आप, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कॉलम्स नाइन और हॉरिजॉन्टल रोज one two three four five six हमने बना लिए। यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ नंबर लिखेंगे फर्स्ट बल, सेकंड बल, थर्ड बल और फोर्थ बल के लिए। और यहाँ पे लिख दिया मैंने फर्स्ट बल, तो आप समझ जाइए स्थान बल के लिए लिख रहे हैं या पोजिशनल स्ट्रेंथ के लिए लिख रहे हैं। सेकंड बल का मतलब है ये उच्च और स्वक्षेत्रीय बल के लिए लिख रहे हैं। थर्ड का मतलब है आपका स्त्री पुरुष बल या आपका मेल फीमेल स्ट्रेंथ, और फोर्थ का मतलब है आपका दिन रात्रि बल, जो मैंने यहाँ पे बताए थे। तो मैं वहां पर उस टेबल में केवल प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ लिखूंगा या फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ लिखूंगा, इनका पूरा नाम नहीं लिख रहा हूं, मगर आपको समझ में आ जाना चाहिए। यहाँ पे मैंने सभी सेवन प्लैनेट्स लिख दिए हैं कुंडली के अंदर जो भी हैं। अब मैं देखिए सूर्य के बल निकालना शुरू करूंगा। सबसे पहले सूर्य का, तो पहला बल हम होता है इसका पोजिशनल स्ट्रेंथ। सूर्य का कौन सा बल होता है? It is positional strength. ध्यान से समझ लीजिए, सूर्य को पोजिशनल स्ट्रेंथ मिलती है यदि नाइन्थ हाउस के अंदर है तो मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी। तो सूर्य देखिए यहाँ पे कुंडली में कौन से भाव है, दसवें भाव में है, नाइन्थ हाउस में तो नहीं है, तो दसवें भाव में सूर्य को पोजिशनल स्ट्रेंथ या फर्स्ट बल नहीं मिलेगा तो जीरो लिख दिया। इसके बाद आएगा दूसरा उच्च बल या स्वराशीय बल। दूसरा बल है उच्च बल या स्वराशीय बल। तो हम देखते हैं सूर्य यहाँ पे स्वराशि के अंदर है, इसलिए इसको स्वराशीय बल पांच मिल गया। तीसरा बल होता है स्त्री पुरुष बल। स्त्री पुरुष बल डिपेंड करता है, ये मेल प्लेनेट है, ध्यान रखिएगा, तो यदि मेल हाउस के अंदर है तो इसको बल मिल जाएगा। तो मेल हाउसेज का कैसे पता करते हैं, वन टू थ्री स्त्री हाउसेज हैं, फोर फाइव सिक्स पुरुष हाउसेज हैं, सेवन एट नाइन स्त्री हाउसेज हैं, ten eleven twelve male houses हैं। तो सूर्य मेल हाउस के अंदर है और ये मेल प्लेनेट है, इसलिए इसको ये देखिए यहाँ पर फाइव स्त्री पुरुष बल भी मिल गया। अब चौथा बल जो आता है वो है दिन रात्रि बल।
तो यहाँ पर कैसे पता चलेगा वर्ष प्रवेश दिन में हुआ है या रात्रि में हुआ है? कुंडली देख कर भी हम बता सकते हैं। वैसे तो हमने कैलकुलेट किया था, यदि सूर्य यहाँ से लेकर यहाँ तक है कुंडली के अंदर, पहले भाव में, दूसरे में, वो बारहवें में, ग्यारहवें में, दसवें में, नौवें में, आठवें में, तो यहाँ तक तो आप पक्का कह ही सकते हो कि birth is during the day. इस भाव में वो कहाँ पे है उस पर डिपेंड करेगा कितने डिग्री पे है, क्योंकि ये इवनिंग टाइम है, यहाँ पे रात भी हो जाती है और दिन भी होता है, तो हम बाद में बात करेंगे like it is in tenth house, तो वो दिन का समय है। वैसे भी आपको वर्ष प्रवेश का टाइम पता होगा जब आप इसको निकालोगे, इसलिए कोई ये मत समझिए किसी को इसमें कंफ्यूजन है तो वो डरे ना, आपको दे रखा होगा किस समय पे वर्ष प्रवेश हुआ है। तो क्योंकि ये देखिए अब डे टाइम में वर्ष प्रवेश हुआ है, तो डे टाइम में जो मेल प्लेनेट है उन्हें स्ट्रेंथ मिलेगी। तो सन मेल प्लेनेट है और डे टाइम में वर्ष प्रवेश है, इसलिए इसको पांच बल मिल गया। तो मैंने सन का पूरा बल निकाल लिया, फिफ्टीन हो गया। अब मैं देखिए चंद्रमा का निकालता हूं, मून का। तो मून के लिए सबसे पहले मैं फर्स्ट बल देखूंगा। तो फर्स्ट बल अभी मैंने समझाया था, फर्स्ट बल होता है पोजिशनल स्ट्रेंथ। मून यदि थर्ड हाउस में हो तो उसको पोजिशनल स्ट्रेंथ मिलती है, मैंने आपको पीछे बता ही चुका हूं। तो मून क्या थर्ड हाउस में है क्या नहीं है, इसलिए पोजिशनल स्ट्रेंथ जीरो मिलेगी। दूसरा अब स्वक्षेत्रीय एक्सोल्टेशन साइन, तो मून यहाँ पर देखिए एक्सोल्टेशन साइन में, इसलिए इसको स्वक्षेत्रीय एक्सोल्टेशन बल मिल गया फाइव। फिर तीसरा बल आता है आपका स्त्री पुरुष बल। तो स्त्री पुरुष बल में ये मून स्त्री प्लेनेट है, तो ये देखिए किस भाव के अंदर है, एक दो तीन ये स्त्री भाव होते हैं, चार पाँच छह पुरुष भाव होते हैं, सातवां भाव स्त्री भाव है और स्त्री भाव में स्त्री प्लेनेट है, तो इसको ये बल भी मिल गया। चौथा बल आता है, क्योंकि यहाँ पर ये स्त्री प्लेनेट है, मगर मैंने आपको बताया था कि आपका वर्ष प्रवेश ड्यूरिंग डे है, वो पहले से ही डिसाइड हो गया है वर्ष प्रवेश डे में है। तो वर्ष प्रवेश डे है तो आप क्या करिए, सबसे पहले आप ये काम करिए कि जो चौथा बल है वो वर्ष प्रवेश डे में हो तो पुरुष प्लैनेट्स को तो पांच बल दे दीजिए और स्त्री प्लैनेट्स को जीरो बल दे दीजिए। ये स्त्री प्लैनेट है और ये स्त्री प्लैनेट है, ये स्त्री प्लैनेट है, इस, ये स्त्री प्लैनेट है, क्योंकि बर्थ वर्ष प्रवेश ड्यूरिंग डे है तो इन चारों स्त्री प्लैनेट्स को जीरो जीरो बल दे दिया है। देखिए मून को भी जीरो दे दिया है, मरकरी को भी जीरो दे दिया है, वीनस को भी जीरो दे दिया है और सैटर्न को भी जीरो दे दिया है। और तीनों पुरुष प्लैनेट्स को फाइव बल दे दीजिए, क्योंकि वर्ष प्रवेश प्रवेश ड्यूरिंग डे होगा तो पुरुष प्लैनेट्स को फाइव बल मिलेगा। तो फोर्थ बल एक झटके में हमने खत्म कर दिया। अब थर्ड बल को भी अब मैं एक झटके में निकालना बताऊंगा, अभी तक मैं इंडिविजुअली बता रहा था। थर्ड बल होता है दिन रात्रि बल। तो दिन रात्रि बल में एक्चुअली क्या होता है, दिन रात्रि बल के अंदर जो वो सॉरी थर्ड बल है आपका स्त्री पुरुष बल। तो स्त्री पुरुष बल में जो पुरुष प्लेनेट है यदि वो पुरुष हाउसेज हाउसेज में है तो उन्हें बल मिल जाएगा। तो पुरुष प्लेनेट ढूंढ लेते हैं हम। पुरुष प्लेनेट जुपिटर है, मार्स है और सन है। तो सन तो को तो हम पहले ही बल दे चुके हैं। अब जुपिटर देखिए दूसरे भाव में है जो कि स्त्री भाव होता है। एक, दो, तीन स्त्री भाव है, ऐसे ही मार्स भी स्त्री भाव में है, इसलिए पुरुष प्लेनेट जब स्त्री भाव में होंगे तो उन्हें कोई भी बल नहीं मिलेगा। तो मार्स को भी ज़ीरो बल दे दिया और देखिए जुपिटर को भी ज़ीरो बल दे दिया। अब स्त्री प्लेनेट्स को देख लेते हैं। स्त्री प्लेनेट से आपका मून, तो मून देखिए स्त्री भाव में था, उसको हम बल दे चुके हैं। अब देखते हैं मरकरी। मरकरी दसवें भाव में है जो कि पुरुष भाव है, तो स्त्री प्लेनेट ये पुरुष भाव के अंदर आ गया, वीनस भी पुरुष भाव के अंदर आ गया, दसवां भाव पुरुष भाव है, और सैटर्न भी पुरुष भाव के अंदर आ गया जो कि बारहवां भाव है। दसवां, ग्यारहवां, बारहवां भाव पुरुष भाव है। एक, दो, तीन स्त्री भाव है, चार, पांच, छह पुरुष भाव है, सात, आठ, नौ स्त्री भाव है और दस, ग्यारह, बारह पुरुष भाव है। तो ये तीनों स्त्री प्लेनेट पुरुष भाव में आ गए तो इन तीनों को ज़ीरो पॉइंट मिलेगा। तो देखिए मैंने ज़ीरो दे दिया, तो ये भी काम हमारा हो गया खत्म। सेकंड वाला बड़ा इजी है, आप देख लीजिए जो प्लेनेट ओन साइन में या एक्सोल्टेशन में है, ये आपका उच्च या स्वक्षेत्रीय बल है, तो उसे तो हम पांच पॉइंट दे देंगे, और जो आपके किसी और भाव में है तो उसको जीरो पॉइंट दे देंगे। दो को हम दे चुके थे, मार्स को देखते हैं ओन साइन में, तो मार्स को भी आपने एट पॉइंट दे दिए। अब मरकरी को देखते हैं, मरकरी कहाँ गया, ये ओन साइन में नहीं है, ना ही एक्सोल्टेशन में है, तो इसको जीरो पॉइंट दे दिए। फिर जुपिटर पे आ जाते हैं, जुपिटर ओन साइन में स्वक्षेत्रीय हो गया, इसको फाइव पॉइंट दे दिया। वीनस को देखते हैं, तो यहाँ पर देखते हैं वीनस तो फाइव साइन में है, ना ही ये इसका ओन साइन है, ना ही एक्सोल्टेशन है, वीनस को जीरो दिया। सैटर्न को देखते हैं, सैटर्न एक्सोल्टेशन में है, देखिए सेवन साइन में एक्सोल्टेड होता है तो उसको फाइव पॉइंट्स दे दिए, तो इसका भी काम हो गया पूरा। अब आ जाता है हम पोजिशनल स्ट्रेंथ। तो सन और मून का मैं डिस्कस कर चुका हूं। मार्स को एक्चुअली पोजिशनल स्ट्रेंथ मिलती है छठे भाव में, जबकि मार्स फर्स्ट भाव में है तो इसलिए इसको जीरो मिला। मरकरी को पोजिशनल स्ट्रेंथ मिलती है लग्न में, तो मरकरी लग्न में नहीं है इसलिए इसको जीरो पॉइंट मिला। जुपिटर को पोजिशनल स्ट्रेंथ मिलती है ग्यारहवें भाव में, मगर जुपिटर तो सेकंड भाव में है इसलिए इसको जीरो पॉइंट मिला। वीनस को पोजिशनल स्ट्रेंथ मिलती है पांचवें भाव में, मगर वीनस दसवें भाव में है इसलिए इसको जीरो पॉइंट मिला। सैटर्न को पोजिशनल स्ट्रेंथ मिलती है बारहवें भाव में, इसलिए सैटर्न को हमने पांच पॉइंट दे दिए। तो इस तरीके से मैंने आपको सभी प्लेनेट्स को कौन कौन से बल कैसे मिले वो मैंने निकालना यहाँ पर बता दिया। अब हम सन के सभी बलों को ऐड कर लेंगे, मून के सभी बलों को ऐड कर लेंगे, मार्स के सभी बलों को ऐड कर लेंगे, चारों तरह के, जुपिटर के सभी चार तरीके के बल को ऐड करेंगे, वीनस के सभी चार तरीके के बल को ऐड करेंगे और सैटर्न के सभी चार तरीके के बल को ऐड करेंगे। अब हम देखते हैं कि इनका स्कोर जीरो, टेन, फिफ्टीन आ रहा है। तो जनरली स्कोर या तो जीरो आएगा या फाइव आएगा या टेन आएगा या फिफ्टीन आएगा या ट्वेंटी आएगा, इसके अलावा और कुछ आ नहीं सकता, क्योंकि बल या तो पांच मिलेगा या जीरो मिलेगा। यदि किसी भी प्लेनेट को जीरो बल मिलता है तो उसे हम निर्बल बोलते हैं, बिल्कुल कमजोर है, वो अपने रिजल्ट नहीं दे पाएगा, जैसा कि यहाँ पर मरकरी और वीनस है। जिसको टोटल फाइव बल मिलता है वो अल्प बली कहलाता है। निर्बल के बाद आएगा अल्प बली, इनमें से कोई भी अल्प बली नहीं है। जिसको टेन मिलता है टोटल हर्षबल, उसको बोलते हैं मध्य बली, मिडिल इंटरमीडिएट स्ट्रेंथ होगी इसकी। तो यहाँ पर ये मध्य बली है चार प्लेनेट। जिसको फिफ्टीन मिलता है उसको पूर्ण बली कहेंगे। तो यहाँ पे सन को फिफ्टीन बल मिल रहा है तो ये सबसे स्ट्रोंग है इस कुंडली के अंदर, ये सबसे अच्छे रिजल्ट देगा। तो जिस नेटिव का ये वर्षफल है उसको गवर्नमेंट से रिलेटेड बेनिफिट होंगे, क्योंकि सूर्य एक्चुअली गवर्नमेंट से रिलेटेड बेनिफिट देता है। उसके बारे में मैं लेटर ऑन भी बात करूंगा। ट्वेंटी मिल जाता है, ऐसी बहुत कम पॉसिबिलिटी होती है, उसको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बली। हर्ष बल ट्वेंटी होने की बहुत कम पॉसिबिलिटी होती है कि चारों कॉम्बिनेशन मीट कर रहे हो। तो जब हर्ष बल ट्वेंटी मिलता है तो वो कौन कौन से केसेस में मिलता है हम देखते हैं। हर्ष बल ट्वेंटी का एक एग्जांपल ले लीजिए, मैंने यहाँ पर दिया हुआ है। यदि बर्थ वर्ष प्रवेश नाइट में हो रहा हो और मून थर्ड हाउस में टू साइन में हो, ध्यान से समझिए, वर्ष प्रवेश हो गया नाइट में, मून थर्ड हाउस में हो गया यहां पर और टू साइन में हो, दो राशि है। तो देखिए चारों कंडीशन कैसे सेटिस्फाई हो रही है कि मून को स्थान बल मिलता है थर्ड हाउस में, इसलिए फाइव पॉइंट मिल गए ये वाले। फिर मून को, क्योंकि ये फीमेल प्लेनेट है तो एक दो तीन, तीसरा भाव स्त्री भाव है, तो यहाँ पर इसको स्त्री पुरुष बल में भी पांच पॉइंट मिलेंगे थर्ड में। फिर ये एक्सोल्टेशन में हमने लिया है टू साइन में, तो इसको एक्सोल्टेशन के भी पांच पॉइंट मिलेंगे। अब क्योंकि वर्ष प्रवेश नाइट में ले रखा है तो रात्रि में जब वर्ष प्रवेश होता है तो जो फीमेल प्लैनेट्स हैं उन्हें आपका ये दिन रात्रि बल भी मिलता है। इस तरीके से इसका ट्वेंटी स्ट्रेंथ मिल जाएगा। जो स्टूडेंट देंगे एग्जाम देंगे उनकी एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है। मैंने एक और एग्जांपल लिया हुआ है कि आप जुपिटर को वर्ष प्रवेश ले लीजिए ड्यूरिंग डे, दिन के समय पर। जुपिटर ग्यारहवें भाव में हो फोर साइन के अंदर, तो देखिए मैंने यहाँ पर ग्यारहवें भाव में जुपिटर रख दिया, ये ग्यारहवां भाव है जुपिटर और फोर साइन में है ये। तो अब ध्यान से समझिए, ग्यारहवें भाव में जब जुपिटर होता है तो उसको पोजिशनल स्ट्रेंथ या फर्स्ट बल मिल जाता है, तो यहाँ पे उसको फाइव पॉइंट मिल जाएंगे। फिर ग्यारहवें भाव में है ये और एक्सोल्टेशन में है फोर साइन में, तो इसको एक्सोल्टेशन के भी फाइव पॉइंट मिल गए। अब वर्ष प्रवेश क्योंकि डे टाइम में है, तो जब वर्ष प्रवेश डे टाइम में होता है तो जो मेल प्लेनेट है उनको भी आपका बल मिल जाता है, दिन रात्रि बल जिसे बोलते हैं, ये फाइव हो गया। और चौथा बल है आपका यहाँ पर जो थर्ड बल जिसे बोलते हैं वो हम निकालेंगे, वो स्त्री पुरुष बल है। तो ये देखिए पुरुष प्लेनेट है जुपिटर और पुरुष भावों के अंदर है, दसवां ग्यारहवां बारहवां भाव पुरुष भाव होता है, तो ये चारों इसको फाइव फाइव करके इस तरीके से ट्वेंटी बल इसे मिल जाएंगे।
उम्मीद करता हूं कि आपको हर्ष बल का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। बल इसलिए निकाले जाते हैं कि वर्षफल कुंडली के अंदर जो प्लेनेट बली होंगे वो अपने बेस्ट रिजल्ट देंगे और जो कमजोर होंगे वो अपने रिजल्ट नहीं दे पाएंगे। तो इस तरीके से हम हर्ष बल निकाल सकते हैं। मैं कमिंग क्लासेस में आपको पंचवर्गीय बल निकालना सिखाऊंगा। Thank you.